और कहते हैं कि वैक्ति जब जनम लेता है तो उसके साथ मैं धरम जनम लेता है और वैक्ति की पहली शुरुआ तो धरम से ही होती है और वैक्ति जब गरब अवस्ता में होता है तो अंधन्य परकार के तुख जेलते जेलते वो भगवान से वादा करता है कि मैं जनम लेने के ब लेकिन याद जनम लेने के बाद मो माया और एंकार जैसे विकरा में फस जाते हैं और अपन दिरे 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 भगवान को भूलते जाते हैं और माया में समिठते जाते हैं लेकिन जब गणपती का दिन आता है किसी देवी देवता का दिन आता है तो हम भगवान को इस बाहने याज करते हैं और जिस समय हम इस कारेकर में भगवान के निमित घर से रवाना होते हैं तो हमारा बाव साख साथ भगवान के साथ जुड़ा हुआ होता है और जब चल करके हम यहां आते हैं भगवान के दरबार में तो हमारा मन भी पोईत्र हो जाता है और हमारा तन भी पोईत्र हो जाता है और जब पोईत्र तन को ले करके हम अपने घर चलते हैं तो जो ही घर की चोकट पर पहुंच ले तो पूरा घर पोईत्र हो जाता है घर में रहने वाले सारे सदेशे पोईत्र होता जाते हैं ऐसा से निवास बुल्देव नगर और बाड मेर विद्दान सभासे आप लोगों का अगर आशिवाद रहा तो मैं हमेशा आप लोगों के बीच में रहूंगा आपके लिए हर समय हाशिर होंगा बहुत-बहुत धन्यवाद जाहिए